ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल इंस्पिरेशन ऑफ Prerna में।
भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए, भगवान विष्णु का आशीर्वाद पाने के लिए वैशाख मास से महत्वपूर्ण कोई महीना नहीं होता। ऐसी मान्यता है कि वैशाख मास का जन्म भगवान विष्णु के हृदय से हुआ है। वैशाख मास में पूरी श्रद्धा से भगवान विष्णु की पूजा करने से आपकी हर तरह की मनोकामना की पूर्ति होती है। हिंदू धर्म में वैशाख मास की न सिर्फ केवल धार्मिक दृष्टि से बल्कि आध्यात्मिक दृष्टि से भी बहुत बड़ा महत्व माना गया है। हिंदू धर्म के खास महीने वैशाख महीने की शुरुआत 17 अप्रैल से हो चुकी है और ये महीना 30 मई तक चलेगा। हिंदू कैलेंडर के अनुसार वैशाख साल का दूसरा महीना होता है और इसे माधव मास भी कहा जाता है। माधव यानी भगवान श्री कृष्ण का रूप, श्री हरि विष्णु का रूप इस महीने को माना जाता है। वैशाख मास के इस पावन अवसर पर बहुत सारे तीज और त्यौहार आते हैं, बहुत सारे विशेष दिन ऐसे आते हैं जिन पर छोटी सी छोटी भगवान विष्णु की पूजा विधि विधान से कर देने से आपकी हर तरह की समस्याओं का तो अंत होता ही है। साथ साथ अगर आप अपने घर में माता तुलसी और माता लक्ष्मी की भी पूजा करते हैं विधि विधान से भगवान विष्णु के साथ, तो आपके घर में स्थायी रूप से माता लक्ष्मी और माता तुलसी का वास होता है। तो दोस्तों, धार्मिक शास्त्रों में बताया गया है कि नारद मुनि ने कुछ ऐसे कार्य बताए हैं जो कि वैशाख मास में अवश्य करना चाहिए, जिनको कर देने से आपके घर पे हर वक्त खुशियां बनी रहती हैं, आपके घर पे, आपके संसार पे विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। तो आइए जानते हैं कौन से है वो काम जो कि आपको वैशाख मास में अवश्य ही करने चाहिए। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार वैशाख मास भर आपको किसी शुद्ध पवित्र नदी जल कुंड में स्नान करना चाहिए, लेकिन अगर आपके घर के आसपास कोई पवित्र जल नदी कुंड नहीं है या पवित्र नदी जल कुंड में स्नान करना संभव नहीं है आपके लिए, तो आप अपने घर में भी पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। ऐसी मान्यता है कि वैशाख मास में हर दिन सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि वैशाख मास में जो हर दिन सूर्योदय से पूर्व स्नान करता है उससे भगवान विष्णु सदैव प्रसन्न रहते हैं और उस पे उसके घर पर भगवान विष्णु की कृपा सदैव बनी रहती है। वैशाख मास का महीना भगवान शिव की पूजा करने के लिए और भगवान शिव को जल अर्पित करने के लिए भी बहुत ही शुभ माना गया है। ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु के आराध्य भगवान शिव पर जल का मटका बांधने से, शिवलिंग के ऊपर जल का मटका बांधने से और उसमें नित्य प्रतिदिन जल डालने से, गंगा जल डालने से आपकी हर तरह की समस्याएं भगवान विष्णु हर लेते हैं। इसके साथ साथ वैशाख मास का महीना आपके पितरों के तर्पण के लिए और उनका हर दिन श्राद्ध करने के लिए भी बहुत ही उत्तम माना गया है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार इस मास में आपको अपने पितरों के नाम से प्यासे लोगों को प्याऊ का पानी पिलवाना चाहिए और उनके नाम से प्याऊ लगवाना चाहिए। इसके साथ साथ आपको जानवरों को, गौ माता को और पशु पक्षियों को भी अपने पितरों के नाम से जल की व्यवस्था करवानी चाहिए और इसके साथ साथ मौसमी फल जो होते हैं उनका दान गरीबों में और ज़रूरतमंद लोगों में ज़रूर करना चाहिए। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार भगवान विष्णु का नाम केवल जपते रहने से इस महीने में आपको हर तरह के सुखों की प्राप्ति होती है। इसलिए इस मास में भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम का जाप हर वक्त करते रहना चाहिए। वैशाख मास में भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी और माता तुलसी की पूजा का भी बहुत बड़ा महत्व माना गया है। ऐसी मान्यता है कि इस मास में हर दिन माता लक्ष्मी को गुलाब का फूल या कमल का फूल जरूर चढ़ाना चाहिए। इससे आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। इसके साथ साथ ऐसी मान्यता है कि इस मास में लगातार चौदह दिनों तक तुलसी का पत्ता भगवान विष्णु के चरणों पर ज़रूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर पर स्थायी रूप से माता लक्ष्मी का वास होता है। तो चौदह दिनों तक आपको तुलसी का पत्ता, एक पत्ता, दो पत्ता भगवान विष्णु के चरणों पर चढ़ाना है। इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि इतवार के दिन यानी कि रविवार के दिन तुलसी के पत्ते को आपको नहीं तोड़ना है, तो एक दिन पहले ही पत्ता तोड़कर रख लें और लगातार चौदह दिनों तक भगवान विष्णु के चरणों पर तुलसी का पत्ता चढ़ाते रहें। जब चौदह दिन हो जाएं, उसके बाद पंद्रहवें दिन वो तुलसी के पत्ते एक साथ इकट्ठे कर लें और उस पत्तों को उठाकर अपने समस्या के अनुसार उचित जगह पर रख दें। जैसे कि अगर आपको घर में धन की समस्या है तो उस तुलसी के पत्ते को एक पीले कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें। अगर आप चाहते हैं कि आपके व्यापार में आपको उन्नति मिले, तरक्की मिले, तो उसे अपने व्यापार की जगह पर रख दें। अगर आपके घर में और भी किसी तरह की समस्याएं हैं जो कि आप किसी को बताना नहीं चाहते, तो उन पत्तों को उठाकर वापस से बिना कपड़ों में लपेटे तुलसी के गमले में डाल दें और उसके ऊपर जल डाल दें। तो ऐसा करने से आपके घर से हर तरह की समस्याओं, हर तरह की नेगेटिविटी का अंत होता है। वैसे तो ये उपाय आप किसी भी मास में कर सकते हैं, पर वैशाख मास में इस उपाय को करने का महत्व ही अलग होता है। ये उपाय खास माता तुलसी और भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए बताया गया है। ऐसा करने से आपके घर पर स्थायी रूप से माता तुलसी का वास होता है और जहां माता तुलसी का वास होता है वहां माता लक्ष्मी ज़रूर रहती हैं और जहां माता लक्ष्मी है वहां भगवान विष्णु ज़रूर बसते हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार ऐसा बताया गया है कि वैशाख मास में ज़मीन पर ही सोना चाहिए और एक ही वक्त भोजन करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि इस मास में गर्मी की शुरुआत होती है, बहुत तेज़ भीषण गर्मी की तरफ हम बढ़ रहे होते हैं, इसलिए ज़्यादा तेल मसाले वाला खाना खाने से या ज़्यादा देर तक सोने से आपके शरीर में कई सारे रोगों की उत्पत्ति होती है। इसलिए ग्रंथों में इस बात का वर्णन किया गया है।
जो लोग
वैशाख मास में व्रत रखते हैं उन्हें बहुत ही नियम से चलना चाहिए, सूर्योदय से पहले उठना चाहिए, बिस्तर पर नहीं सोना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पालन भी ज़रूर करना चाहिए। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार वैशाख मास में एक ही समय भोजन करना चाहिए और वो भी सूर्यास्त से पहले। सूर्यास्त के बाद भोजन करने का नियम नहीं बताया गया है वैशाख मास में। दोस्तों, वैशाख मास में काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के भी बहुत सारे उपाय किए जाते हैं। यह उपाय पूरी विधि विधान से अमावस्या के दिन किए जाते हैं। इसके साथ साथ वैशाख मास में अमावस्या के दिन खास तौर पर पीपल पर जल चढ़ाने और शाम को दिया जलाने का भी बहुत बड़ा महत्व माना गया है। वैशाख मास में अमावस्या के दिन शनि जयंती का भी बहुत बड़ा पावन पर्व मनाया जाता है। इस दिन भगवान शनि को तिल चढ़ाने से और दिया जलाने से आपकी हर तरह की मनोकामना की पूर्ति होती है और आप शनि की क्रूर दृष्टि से भी बचे रहते हैं। दोस्तों, धार्मिक ग्रंथों के अनुसार वैशाख मास में वैशाख मास की कथा सुनने से, अपने घर पर भजन कीर्तन करने से, भगवान विष्णु का पूजन करते रहते रहने से, माता लक्ष्मी को याद करते रहने से और भगवान शिव को जल अर्पण करने से आपकी हर तरह की समस्याओं का अंत होता है, हर तरह के पापों का नाश होता है, हर तरह के दुखों से आपको मुक्ति मिल जाती है।
दोस्तों।
तो वैशाख मास में अत्यंत गर्मी होती है, इसलिए ऐसी मान्यता है, धार्मिक शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि जो व्यक्ति इस महीने में प्यासे लोगों को पानी पिलाता है, प्याऊ लगवाता है, उसे सब तरह के दान के अनुसार फल मिलता है और उसे सब तीर्थ स्थानों के दर्शन के बराबर का फल केवल लोगों को पानी पिलाने से प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, वैशाख मास का बहुत बड़ा महत्व है जिसे बोलकर बताया नहीं जा सकता। फिर भी कुछ छोटी-छोटी बातें हैं, कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनका पालन इस महीने में करके आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा अपने घर पर स्थायी रूप से पा सकते हैं। तो जो नियम मैंने आपको बताए हैं उन नियमों का पालन ज़रूर करें और उन चीज़ों को ज़रूर ज़रूर करें। आपके घर पे इन छोटे-छोटे उपायों को करने से सुख, शांति, समृद्धि की कमी कभी नहीं होगी। माता लक्ष्मी भगवान विष्णु का वास आपके घर में स्थायी रूप से ज़रूर होगा। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।